तो शर्मा जी, अगर दिल्ली चुनाव की बात करें, विधानसभा चुनाव की, तो तब भी वहां पे आपके पूरे दिग्गज लगे थे, अमित शाह जी ने खुद पूरी कैंपेन लीड करी थी। इस बार अगर एमसीडी के चुनाव में आप लोग चाहेंगे आप जीते, पर अगर मान लीजिए ऐसा नहीं होता हो तो ये मान लिया जाए कि केजरीवाल के सामने सारी स्टार पावर फेल है आपकी।
देखिए, सवाल ये हर पार्टी अपना अपना प्रयास करती है। भारतीय जनता पार्टी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है और ना केवल विश्व की सबसे बड़ी पार्टी, आज पूरे विश्व ने नरेंद्र भाई मोदी को अपना एकमात्र नेता माना है। ये गर्वोक्ति आठ साल से लेके बाईस तक के बीच का एक हमारा वो है। तो इतना बड़ा विश्व स्तरीय नेता होने के बाद भी घर का मुखिया होने के ना, नाते, जैसा कि अभी रमेश जी ने कहा, घर की हर छोटी बड़ी चीज में उनकी एक दिशा निर्देश और उनकी निगाह रहती है।
हम्म।
तो हमारे जो लोग हैं जो हमारे पास अवेलेबल हैं वो सब लोग लगते हैं और मैं ये समझता हूँ कि ये सब लोग जब लगेंगे, अब लोगों को जो रंगा हुआ सियार है ना, अब उसका रंग उतर गया। लोगों की आंख में जो आंधी की जो धूल थी वो उतर गई है। और अब आप ये देखिए, 2015 में भी मैं था, 13 में भी था, 20 में भी हूँ। अगर मैं बात करूँ 15 की, तो तीन मंत्री जेल गए, एक कानून मंत्री जिनकी डिग्री जाली थी वो जेल चले गए, राशन कार्ड बनाने वाले ने महिला के साथ दुराचार किया, जेल चला गया। एक ऐसा मूर्ख आदमी था मंत्री जो गर्भवती अपनी महिला पे कुत्ता छोड़ दिया तो जेल चला गया। अब ये बीस में आ जाए हम, तो बीस में जो जेल मंत्री जेल में छः महीने से मालिश करवा रहा है, और दूसरे जो मंत्री सिसोदिया जी वो जेल जाने की तैयारी में हैं। शराब में घोटाला है, बसों में घोटाला है, स्कूलों में कमरे बनाए हैं उसमें घोटाला है, वाटर सप्लाई है उसमें घोटाला है। कौन सी ऐसी चीज़ है जिसके अंदर घोटाला नहीं है?
हम्म।
और उसके बाद भी आज ये सब चीज़ें खुल चुकी हैं और जनता ये जान चुकी है कि केजरीवाल का जो मिसमरेजम था वो उसका नशा लोगों से उतर चुका है।
हाँ।
अब चौथी बार चार तारीख को भारतीय जनता पार्टी पूरे दमखम के साथ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में भगवा लहराएगा और हम दिल्ली की जनता को बेहतर सुविधाएं देने के लिए कटिबद्ध हैं।